गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, स्वागत है एक बार फिर से आपके अपने चैनल वी डबल आई सी में और मैं अमित कुमार सोनी सभी व्यूअर्स का हार्दिक हार्दिक अभिनंदन करता हूं, स्वागत करता हूं। दोस्तों सब्सक्राइब जरूर करते चलें, शेयर भी करें वीडियो को, पसंद आता है तो लाइक करें, बेल आइकॉन पर प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें। दोस्तों अब आंदोलन की तैयारी कर दी है चयनित शिक्षक संघ ने और मांग की है गवर्नमेंट से कि सत्यापन प्रक्रिया को बंद की जाए और जुलाई में जल्द से जल्द हमको ज्वाइनिंग दी जाए, जिससे कि जो मानसिक रूप से परेशानी उठा रहे हैं युवा और जो चयनित शिक्षक हैं उनको नौकरी मिल सके और जल्द से जल्द वो अपने सामाजिक कार्यों में योगदान दे सकें। तो दोस्तों यदि ऐसा नहीं किया जाता है तो भोपाल में महा आंदोलन करने की तैयारी चयनित शिक्षक संघ कर रहा है। और दोस्तों बिल्कुल लेटेस्ट अपडेट आई है ये भोपाल समाचार से और इसमें काफी कुछ लिखा हुआ है चयनित शिक्षकों ने और आंदोलन करने की बात भी कही है और साथ में ही जो चयन प्रक्रिया है, जो सत्यापन प्रक्रिया जो अनावश्यक रूप से चल रही है उसको बंद करे या फिर उसको जल्द से निपटाए और जुलाई में ही ज्वाइनिंग दे। तो आइए दोस्तों देखते हैं कि भोपाल समाचार ने इससे संबंधित क्या न्यूज प्रकाशित की है। देखिए दोस्तों बिल्कुल लेटेस्ट अपडेट है और भोपाल समाचार की जो वेब न्यूज़ है उसमें ये प्रकाशित हुई है और इसमें है कि चयनित शिक्षकों ने दस्तावेज सत्यापन प्रक्रिया खत्म करने की मांग की। तो दोस्तों ऐसा इसलिए किया गया कि बार-बार अलग-अलग परिपत्र जारी करके दस्तावेज सत्यापन में नए-नए नियम जोड़ जोड़ करके ये भर्ती प्रक्रिया को टालने का प्रयास किया जा रहा है शिक्षा विभाग के द्वारा। तो आइए थोड़ा सा जानते हैं इसके अंदर क्या डिटेल लिखी हुई है। तो इसमें है कि प्रदेश में दो साल से लोक शिक्षा संचालनालय और आदिम जाति कल्याण विभाग की शिक्षक भर्ती प्रक्रिया की रफ्तार धीमी है। उच्च माध्यमिक एवं माध्यमिक शिक्षक भर्ती 2018 से शुरू हुई थी। चयनित शिक्षकों की मेरिट सूची जारी हुए करीब डेढ़ साल से ज्यादा हो चुका है, लेकिन दस्तावेज सत्यापन का काम अभी भी जारी है। तो ये हम देख ही रहे हैं दोस्तों। अब इसके आगे जो संयोजक हैं योगेंद्र पांडे, उन्होंने बताया कि ये एक ऐसी शिक्षक भर्ती है जिसने दो सरकारें, दो भर्ती के बजट और दो दो मुख्यमंत्री देख लिए, लेकिन आज भी चयनित शिक्षकों को अपनी नियुक्ति का इंतजार है। चयनित शिक्षक संघ मध्य प्रदेश द्वारा पिछले दो सालों से अनेक आंदोलन किए, ट्विटर अभियान चलाया। चयनित महिला शिक्षिकाओं ने 8 मार्च महिला दिवस पर दंडवत यात्रा निकाली, तब सरकार ने दस्तावेज सत्यापन शुरू किया था। और दोस्तों हमने देखा था कि कितनी परेशानी हुई थी वेरिफिकेशन स्टार्ट करवाने में। उसके बाद आगे है इसमें कि शिक्षकों का आरोप है कि कोरोना काल के कारण सरकार हमेशा से भर्ती पूर्ण करवाने से बचती रही है, जिससे कई चयनित शिक्षकों ने शिक्षक बनने का सपना छोड़ दिया है। कई चयनित शिक्षकों की जान भी कोरोना के कारण जा चुकी है। चयनित शिक्षक की सरकार से मांग है कि जुलाई खत्म होने के पहले हमें नियुक्ति दी जाए, जिससे बेरोजगारी से जूझ रहे हम सभी चयनित शिक्षक अपना कार्य करें और प्रदेश के गिरते हुए शिक्षा स्तर को सुधारने के कार्य में अपना अमूल्य योगदान दे सकें। तो दोस्तों बिल्कुल सही बात है।
अब प्रदेश के शिक्षकों की यहाँ पर बात कर रहे हैं संख्या की, तो इनका कहना है कि छात्रों के अनुपात में शिक्षकों की संख्या काफी कम है। सामान्य स्तर पर 30 बच्चों पर एक शिक्षक होना चाहिए, लेकिन वर्तमान समय में मध्य प्रदेश में 50 छात्रों पर एक शिक्षक है। 5000 से ज्यादा स्कूल बिना शिक्षकों के चल रहे हैं। नियमित शिक्षकों के न होने से छात्रों की पढ़ाई में भी गंभीर असर पड़ता है। हमारी मांग है कि जल्द से जल्द चयनित शिक्षकों को नियुक्ति दी जाए, और ऐसा कहना है नीलेश तिवारी, जो कि सह संयोजक हैं चयनित शिक्षक संघ के। अब आगे है कि बेरोजगारी को देखते हुए चयनित शिक्षकों को जुलाई के अंत तक सरकार को नियुक्ति दे देनी चाहिए, जिससे कई बेरोजगार युवाओं का भला हो। ये कहना है मीडिया प्रभारी ब्रजेश नामदेव का, चयनित शिक्षक संघ मध्य प्रदेश के। तो दोस्तों देखा आपने कि जो अनावश्यक वेरिफिकेशन चल रहा है उसको बंद करने की मांग की जा रही है चयनित शिक्षकों द्वारा, और ज्वाइनिंग की प्रोसेस को जल्द से जल्द स्टार्ट करें, क्योंकि दोस्तों उसमें भी टाइम लगेगा, मेरिट लिस्ट आएगी, फिर आपत्ति बुलवाई जाएंगी और उसके बाद भी कुछ समय लग जाएगा। लेकिन जो मंशा दिख रही है शिक्षा विभाग की, वो इसको टालने की लग रही है, और यदि कोरोना की तीसरी लहर आ जाती है तो ये समझ लें कि इस सत्र में भर्ती होना मुश्किल है। लेकिन यदि आंदोलन नहीं किया गया, कोई उग्र आंदोलन नहीं किया गया, तो निश्चित रूप से दोस्तों इस सत्र में तो ज्वाइनिंग होना मुश्किल ही दिखाई देता है, और ऐसा विचार चयनित शिक्षक संघ भी करते हैं। तो दोस्तों अब भोपाल में किस प्रकार से आंदोलन किया जाएगा, क्या उसकी रूपरेखा रहेगी, ये तो आगे आने वाला समय ही बताएगा, और गवर्नमेंट क्या निर्णय लेती है इसके संबंध में उस पर क्या प्रभाव पड़ता है, तो जो भी होगा आपके सामने होगा। तो दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में नए वीडियो के साथ में। चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।